सबसे पहले विनोद जी, थोड़ा सा विश्लेषण जरूरी है आज। विश्लेषण में पहले चलिए इसी पर आइए। akhilesh yadav और congress पार्टी के बीच हमने पहले भी इस पर चर्चा की थी कि कुछ सीटें ऐसी हैं, कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पर समाजवादी पार्टी का दशकों से एक प्रभाव रहा है और इसीलिए वहां कुछ सीटें जीतती भी आई है वो। तो ये बट ये समझौता क्यों नहीं हो पा रहा है, या फिर आप इसे पॉस्चरिंग मानते हैं और आखिरकार जाकर कोई समझौता हो जाएगा?
नहीं, समझौता हो जाता तो दोनों पार्टियों के लिए अच्छा था, मैसेज भी अच्छा जाता उसका INDIA अलायंस के लिए। लेकिन चूंकि INDIA अलायंस को लेकर के नेताओं का कहना है कि हमारा गठबंधन लोकसभा चुनाव के लिए हुआ है, अब आम आदमी, आम आदमी पार्टी भी खम ठोक रही है और केजरीवाल भी तो अपने कैंडिडेट उतार ही रहे हैं, तो अखिलेश जी भी उतारेंगे। जाहिर है जो जिन सीटों पर अखिलेश जी या समाजवादी पार्टी उतारना चाहती है वो समाजवादी पार्टी के कुछ ट्रेडिशनल प्रभाव क्षेत्र रहे हैं।
हाँ।
लेकिन देखिए 2018 में भी समाजवादी पार्टी और congress अलग अलग लड़ी थी, तो पहली बार नहीं हो रहा है। congress पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच में मुझे याद नहीं पड़ता कि मध्य प्रदेश में कोई गठबंधन हुआ हो। हमेशा समाजवादी पार्टी वहाँ लड़ती रही है और उससे कुछ विधायक जीतते रहे हैं। डॉक्टर सुनीलम थे, जीत के आए थे, एक किशोर समरीते थे समाजवादी पार्टी से, वो भी जीते थे। कुछ और विधायक नारायण त्रिपाठी जो समाजवादी पार्टी से जीते, फिर एक बार वो congress से जी, BJP से जीते, फिर congress चले गए, वो भी समाजवादी पार्टी के थे। इस तरह कुछ विधायक जो है बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है वहाँ से लड़ते रहे हैं। बात चल रही थी, मेरी जानकारी के मुताबिक सुरजेवाला जी और रामगोपाल जी के बीच में कुछ बातचीत हुई थी सीटों को लेकर के, लेकिन शायद कमलनाथ जी को लगता है कि मतलब जो सीटें समाजवादी पार्टी मांग रही है वो congress जीत चुकी है 2018 में।
जीती हुई सीटें हैं।
जैसे मैगांव की सीट है congress 2018 में जीती थी, लेकिन बाई इलेक्शन जब हुआ, क्योंकि सिंधिया जी के साथ जब विधायक गए BJP में तो वहाँ पर बाई इलेक्शन हुआ, उसमें फिर BJP सीट जीत गई। तब वो सत्यदेव कटारे के बेटे हेमंत कटारे को टिकट दिया था congress ने वहाँ पर। अब वो सीटें जो है, जो अगर congress जीती है 2018 में, वो सीटें देने में उनको दिक्कत है congress पार्टी को। समाजवादी पार्टी कहना है कि हाँ हमारे विधायक पहले जीत चुके हैं, इसलिए हमारा आधार है, इसलिए हमको सीटें मिलनी चाहिए। तो ये मुझे लगता है दोनों के बीच में कुछ बात हुई जिसमें से नहीं हुआ। और वैसे बताऊं आपको कि मैंने पहले भी कहा कि 2018 में भी अलग अलग लड़े थे, अपने प्रभाव क्षेत्र में समाजवादी पार्टी कुछ सीटें जीत सकती है, लेकिन जब बाइपोलर इलेक्शन होता है तो बाइपोलर इलेक्शन में छोटे जो दल जिनका प्रभाव कम होता है उनका फिर बहुत ज़्यादा असर पड़ता नहीं है परिणामों पर।
हाँ। ओके।
इसका सबसे बड़ा उदाहरण कर्नाटक आप देख लीजिए, जहां जेडीएस का कोई बड़ा प्रभाव नहीं पड़ा, चुनाव भाजपा और congress के बीच में ही रहा और congress अच्छे से जीती। आप तृणमूल congress का देख लीजिए उदाहरण बंगाल का, वहां BJP और तृणमूल के बीच में चुनाव हुआ, सीपीएम और लेफ्ट जिनका इतना बड़ा आधार रहा है वहां पर, वो निपट गए बिल्कुल शून्य पर। तो जब चुनाव, और मध्य प्रदेश का चुनाव भी पूरी तरह से बाइपोलर है, ये जो मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, ये पूरी तरह से बाइपोलर चुनाव है।
हाँ।
और ऐसे में congress और BJP के बीच में, हाँ, जिन दलों का प्रभाव क्षेत्र थोड़ा थोड़ा कर बीएसपी भी अभी आएगी मैदान में, उसके उसका उसका तो बड़ा प्रभाव रहा।
हाँ।
वहाँ से बहुजन समाज पार्टी के पहले लोकसभा सांसद मध्य प्रदेश से जीत के गए थे, रीवा से भीम सिंह पटेल। तो उनका तो विंध्य में और ये आपका बुंदेलखंड का इलाका, ये चंबल ग्वालियर रीवा जो ग्वालियर चंबल संभाग है, यहाँ पर बीएसपी का प्रभाव तो समाजवादी पार्टी से भी ज़्यादा था, तो बीएसपी भी, भी आएगी। तो लेकिन जब बहुजन समाज पार्टी बिल्कुल अपने पीक पर थी उत्तर प्रदेश में, तब भी वो बहुत ज़्यादा विधायक नहीं जिता पाई यहाँ पर। यही समाजवादी पार्टी भी जब उत्तर प्रदेश में अपने पीक पर थी 2012 में जब उसको 225 सीटें मिली थी, अखिलेश जी के नेतृत्व में वो मुख्यमंत्री बने थे, उसके बाद 2018 में चुनाव हुआ, अलग सत्रह में 2013 में भी चुनाव हुए थे, तब भी सपा लड़ी थी। तो अपने प्रभाव क्षेत्र में कुछ विधायक जिता सकते हैं ये लोग, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरे प्रदेश की राजनीति पर से कोई बड़ा असर पड़ेगा।
ओके ओके चलिए।